एक प्यारी चिडिया, बुलबुल, को एक जादूई पंक मिला था, जो उसे जहां चाहो वहां जाने की ताकत देता था. वह इस पंक से आस्मान में उड़ते हुए अलग-अलग जगहों पर जाती और नई-नई चीजें सीखती. एक दिन अचानक उसे महसूस हुआ कि उसका जादूई पंक गायब हो गया है. बुलबुल ने अपने दोस्तों, एक तोता और गिलहरी को इस बारे में बताया. उन्होंने मिलकर फैसला किया कि वे पंक की खोज करेंगे. तीनों मिलकर एक रोमान्चक यात्रा पर निकलते हैं. रास्ते में बुलबुल और उसके दोस्त कई रंग बिरंगे पक्षियों से मिलते हैं. वे हर पक्षी से पूछते हैं कि क्या उन्होंने जादूई पंक देखा है? कुछ पक्षी उन्हें सही दिशा में मार्गदर्शन करते हैं. बुलबुल की यात्रा में उन्हें कुछ जानवर भी मिलते हैं, जैसे एक बुद्धिमान कच्छुआ और एक हंसमुख खरगोश. कच्छुआ उन्हें धैर्य की सीख देता है, जबकि खरगोश उन्हें तेजी से काम करने की प्रेरणा देता है. कई घंटों की खोज के बाद, बुलबुल को एक गुफा के पास उसका जादूई पंक मिलता है. वह बहुत खुश हो जाती है और अपने दोस्तों का धन्यवाद करती है. अपनी यात्रा के अंत में बुलबुल को यह समझ में आता है कि असली जादू उसके पंक में नहीं, बलकि उसके दोस्तों के साथ के और उनकी मदद में था. वह अपने दोस्तों के साथ लौटती है, दिल में खुशी और नई सीख लिये हुए.